Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं थर्ड काउंसलिंग के बारे में। ये आपका पूरा सेकंड काउंसलिंग का शेड्यूल है और इसका जो सीट अलॉटमेंट होना है वो होना है आपका चौदह तारीख को, ठीक है, यानी कल, और आज तेरह तारीख है। अब काफ़ी कैंडिडेट का मैसेज आ रहा है, मैम थर्ड काउंसलिंग होगी या नहीं होगी। तो यहाँ मैं बता दूँ, अगर सीट्स बचती हैं तो ही थर्ड काउंसलिंग होगी, अदरवाइज़ थर्ड काउंसलिंग नहीं होगी। अभी आपका क्वेश्चन होगा, मैम लास्ट ईयर हुई थी, लास्ट ईयर थर्ड काउंसलिंग हुई थी, तो अभी कंफर्म नहीं है, बट अभी सीट्स वैसे बचती हैं, कुछ लोग रिजेक्ट भी होते हैं, कुछ लोग नहीं जाते हैं काउंसलिंग के लिए, तो है कि सीट बचती है। अब बात आती है पहले आओ पहले पाओ वाला क्या सी, सीन है, मतलब उसमें ये होता है कि अगर आपने कभी काउंसलिंग करवाई है और आपका नहीं हो पाया है तो बाद में कुछ मतलब दस बारह चार पाँच जो भी सीट्स बचती हैं, तो उस सिचुएशन में पहले आओ पहले पाओ वाला भी चलता है MP bhoj open university में। तो उस केस में आपको पहले जाना है और पहले पाना है, वहाँ आपकी कोई मेरिट नहीं बनेगी, सिंपली आप लोगों को जाना है। लेकिन उस, उसमें भी वही कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं जिन्होंने पहले कभी काउंसलिंग, जो अभी तीन चार जो भी आपका जो शेड्यूल आएगा काउंसलिंग का, इनमें से आपने किसी एक में एटलीस्ट पार्टिसिपेट किया हो, अदरवाइज़ तो आप उसके लिए भी एलिजिबल नहीं होंगे। तो ये पहले पाओ पहले आओ, इसमें कोई मार्क्स वगैरह नहीं देख रहा, बस आपको जाना है और आपको काउंसलिंग करानी है और आपको सीट्स मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन थी। थर्ड काउंसलिंग मेरे हिसाब से है कि हो, होगी ही होगी और होनी ही चाहिए, क्योंकि ज़्यादा कैंडिडेट जो है आ, मतलब मोस्टली रिजेक्ट भी होते हैं, कुछ जाते भी नहीं हैं। अब यहाँ मैं बता दूँ कि जब आपका सीट आवंटन हो जाएगा, आपको सीट अलॉट हो जाएगी चौदह तारीख को, जिन भी कैंडिडेट्स का होगा वो अपनी जो है प्रोफाइल में जाके चेक कर सकते हैं। उसके बाद आपको जो है ऑनलाइन ये मतलब पेमेंट करनी है, जो भी आपकी फ़ीस है। अब अभ्यर्थियों द्वारा अध्ययन केंद्र पर रिपोर्ट करना, जब आप रिपोर्ट करने जाएंगे तो उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं जो आपको लेकर जाने होते हैं। यहाँ पर आपको वो डॉक्यूमेंट नहीं लेकर जाने जो आप काउंसलिंग के दौरान लेकर गए थे। जो डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं वो मैं आपके साथ अभी शेयर कर देती हूँ। अभी मैंने वो स्क्रीनशॉट ढूंढा है जो जो डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं, बट अभी वो मुझे मिल नहीं रहा है। तो जो वैसे मुझे याद है मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। जो अभी आप डॉक्यूमेंट लेकर जाएंगे रिपोर्टिंग के टाइम पे, तो वो आपको सारे डॉक्यूमेंट आपके नहीं लेके जाने हैं। मुझे किसी कैंडिडेट ने बताए थे, तो वहाँ पे आपको अपना जो है आपने ऑनलाइन जो फॉर्म भरा था एप्लीकेशन फॉर्म एंट्रेंस के लिए, वो लेकर जाना होता है, और आपने ऑनलाइन जो काउंसलिंग करवाई थी वो लेकर जाना होता है, जो फ़ीस की स्लिप होती है वो लेकर जानी है, ठीक है। और जब आपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराए थे तो वहाँ पे उन्होंने काउंसलिंग वगैरह जो आपकी की थी, कोई फॉर्म वॉर्म शायद वो भरवाते हैं या रिसीविंग वगैरह देते हैं, तो वो लेकर जाना है। तो ये चार पांच चीज़ें आपको लेकर जानी है। आधार कार्ड फ़ोटो वगैरह भी रख लेना आप अपनी। तो रिपोर्टिंग के लिए आपको बस यही लेकर जाना है और बाकी वहाँ पे जाके आप कंफर्म करा के आ सकते हैं आपका एडमिशन। ये आज की वीडियो थी, होप आपका डाउट क्लियर हो गया है। कोई और डाउट हो तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you.